Good afternoon everyone. जो अपना ये वीक गया है पूरा संडे से लेके सैटरडे तक के current affairs का मैं आपको वीडियो लेके आया हूँ। इसमें थर्टी फाइव क्वेश्चन लिए थर्टी फाइव क्वेश्चन ये ऐसे लगे जो मुझे टीचिंग एग्ज़ाम और यूपी के एग्ज़ाम उनके लिए महत्वपूर्ण है। बाकी कोई ज़्यादा खास नहीं थे। अगर इतने इतने भी करेंगे ना तो थर्टी फाइव इंटू फोर करो तो चार पंजे बीस, दो चार तीन बारह और दो चौ एक सौ चालीस क्वेश्चन होते हैं हमारे चार वीक में, तो बहुत हो जाएगा, ठीक है। बाकी मेरे ऊपर छोड़ दो, अच्छे तरीके से तैयारी कराएंगे, ठीक है। हाल ही में दो हज़ार बीस के लिए किस संस्थान को यूएन पॉपुलेशन अवार्ड दिया गया है? तो ये किसको दिया गया है? ये दिया गया है हेल्प एज इंडिया को। किसको दिया गया? Help age India. देखो इसका नाम बहुत पूछा जाता है अक्षय पात्र का। ये खाना खिलाने में मतलब डिस्ट्रीब्यूट बहुत करता है फ्री वाला, ठीक है। तो इसे याद रखना। आंसर क्या हो जाएगा इसका? बी। एक्स्ट्रा फैक्ट्स भी बताऊंगा बहुत सारे आगे, आज बहुत ही काम के हैं तो आखिरी तक देखना वीडियो। हाल ही में ऑस्कर पुरस्कार दो हज़ार बीस के लिए भारतीय फिल्में नामित होने के योग्य हो गई। समझना क्या कह रहा है, ऑस्कर अवार्ड मिलता है, ऑस्कर अवार्ड में पहले नामित होती है कोई मूवी, इनमें से किसी को ऑस्कर मिलता है। अब ये नामित होने के लिए पहले योग्यता चाहिए, क्या चाहिए? योग्यता चाहिए। तो अब ये मूवी जो नटखट है ये योग्य हो गई है नामित होने के लिए। अब नामित वाली, अब जो नामित हो जाएंगी उनमें से वो जाएंगी फिर ऑस्कर के लिए, ठीक है। तो ये क्या सी है? नटखट। इसकी एक्ट्रेस का नाम याद रख लो, तो वो पूछा जा सकता है आपसे, विद्या बालन। क्या है? विद्या बालन, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? डी, ठीक है। याद रखना ऑस्कर से रिलेटेड जो क्वेश्चन होते हैं ना जरूर पूछे जाते हैं, ठीक है। अच्छा, अगर आप में से कोई ये बता पाए कि ऑस्कर का, ऑस्कर तो हम लोग बोल देते हैं, इसका रियल नेम क्या है तो बताना। अगर आप लोग नहीं बता पाओ तो comment box में लिखना, मैं बता दूंगा आपको। नेक्स्ट, देखो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा क्वेश्चन। हाल ही में दुनिया की सबसे कम उम्र की लेखक के रूप में किसे मान्यता मिली? मतलब दुनिया की सबसे कम उम्र की लेखक, केवल सात साल। कितनी? सात साल। उससे पहले मैं ये बता दूं कि सबसे कम उम्र में प्रोग्रामर बने थे, जो कि मैं पिछले वीक आपको दिया ना, उसमें बताया था प्रोग्रामर मतलब कंप्यूटर पर प्रोग्रामिंग करते हैं ना, तो वो बने थे अहम। मगर जो इस क्वेश्चन का आंसर है वो है अभिजीता गुप्ता। आंसर क्या हो जाएगा? बी। अब देखो एक आप लोगों के लिए सरप्राइज है, मैंने ना बी इनकी फ़ोटो भी लगाई है। तो ये है अभिजीता गुप्ता, ये जो आप फोटो देख रहे हैं ना। आप लोग ये बताना कि मैं अगली बार से इस तरीके से फ़ोटो भी इंक्लूड करता जाऊं या नहीं। आज मैंने केवल एक की है जिससे कि आपका रिस्पॉन्स देख सकूं, ठीक है। तो आप बताना ऐसे फ़ोटो भी दिखाया करूं या नहीं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आंसर हो जाएगा अभिजीता गुप्ता ऊपर वाले का।
देखो, आंग सान सू की ये नाम है, किसका नाम है? स्टेट काउंसलर। स्टेट काउंसलर एक तरीके से हमारे यहाँ जैसे प्राइम मिनिस्टर काम करता है ना अपने यहाँ, उसी की तरह मान लो। इनको किस स्टेट का स्टेट काउंसलर चुना गया है? तो इन्हें चुना गया है म्यांमार का। किसका? म्यांमार। म्यांमार की करेंसी है क्यात, जो कि हद से ज़्यादा रिपीट हुई है, इतनी बार पूछी गई है। और इसकी कैपिटल है नेपेथू, नेपेथू इनकी क्या है? कैपिटल। अब देखो इनके बारे में एक मस्त सी जानकारी बताऊं, एक्स्ट्रा फैक्ट। जो आंग सान सू की है ना, इनकी जो पूरी पढ़ाई हुई है वो दिल्ली में हुई है, दिल्ली कॉलेज से की है इन्होंने, ठीक है। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना ये फैक्ट, ठीक है। अच्छा देखो एक चीज़ और बताऊं, अभी स्टैटिक का फैक्ट बन गया है। इंडोनेशिया ना अपनी राजधानी बोर्नियो द्वीप के कालीबंगन, बंगन मतलब कि ये हो गई छः महीने पुरानी न्यूज़ है, मगर ये स्टैटिक बन गया, उस पर शिफ्ट करने जा रहा है। अभी इसकी राजधानी कहाँ है? जकार्ता। अब ये शिफ्ट कहाँ कर लिया? कालीबंगन द्वीप, बोर्नियो द्वीप पे कालीबंगन, ठीक है, याद रखना। थाईलैंड की तो बैंकॉक होगी, आपको पता है। अभी वियतनाम की कैपिटल क्या है ये आप लोग बताओगे, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा इसका? म्यांमार, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जेएनयू में, जेएनयू पता है, जेएनयू यूनिवर्सिटी जो है दिल्ली वाली, मोदी जी ने एक मूर्ति का अनावरण किया है, वो किसकी? स्वामी विवेकानंद की मूर्ति का अनावरण किसने किया है? वो किया है नरेंद्र मोदी जी ने। याद रखना, मोदी जी से रिलेटेड सारे फैक्ट पूछे जाते हैं, कोई सा भी एग्जाम हो तो ये पूछा जा सकता है कि स्वामी विवेकानंद की मूर्ति का अनावरण मोदी जी ने किया था, वो कहाँ किया था, तो जेएनयू बता के आना आप, ठीक है, इस तरीके से याद रखना। नेक्स्ट है, हाल ही में ट्राम में, ट्राम पता है क्या होती है? पहले बता देता हूँ। ट्रेन होती है, एक उसमें हो या दो डिब्बे हों, इसकी ऐसी ट्रेन होती है छोटी सी, उसके लिए विश्व का पहला पुस्तकालय लॉन्च किया गया है। ट्रेन भी चलेगी, पुस्तकालय भी होगा। तो ये कहाँ हुआ है? तो ये देखो, अगर थोड़ी सी आपको जानकारी हो स्टैटिक फैक्ट कि ट्राम कहाँ चलता है, तो ये केवल चलता है कोलकाता में। एक एक्स्ट्रैटिक फैक्ट और बताऊंगा कि अपनी सबसे पहले मेट्रो कहाँ चली थी? मेट्रो चली थी अपनी सबसे पहले वो कोलकाता में चली थी। अभी यहीं पे पता है अंडर वाटर और एक ट्रेन के लिए सिस्टम बनाया जा रहा है कोलकाता में, ठीक है, इतना याद रखना। नेक्स्ट देखो, हाल ही में आई 2018 की रिपोर्ट, कब की रिपोर्ट है? 2018 वाली। उसके अनुसार देश का सबसे अच्छा लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा है? समझ रहे हो? देखो मैं समझा देता हूँ। जैसे हज़ार लड़के, तो हज़ार लड़के पे सबसे ज़्यादा लड़कियाँ कहाँ हैं? कहीं पे 900 होंगी, कहीं पे हज़ार होंगी, कहीं हज़ार से ज़्यादा भी होंगी, ठीक है। तो सबसे अच्छा किसका लिंगानुपात है? वो है अरुणाचल प्रदेश का। आंसर क्या हो जाएगा? ए। और सबसे खराब पूछा जाए तो सबसे खराब है मणिपुर का। मणिपुर, मणिपुर में क्या है? लोकटक लेक।
ठीक है, बहुत ही पूछी जाती है, हद से ज़्यादा। स्टार मार्क कर लेना, इस क्वेश्चन पूछा जाएगा। एक्स्ट्रा फैक्ट्स इस तरीके से बताऊं या नहीं ये भी बता देना comment box में लिख के। एक क्वेश्चन और बताना चाहूँगा, ये तो हो गया 2018 की रिपोर्ट के अनुसार। अगर 2011 की रिपोर्ट के अनुसार पूछ लेता तो केरल सबसे अच्छा था और सबसे बेकार कौन सा था उसमें? हरियाणा। ठीक है, याद रखना। बताना मैं स्टैटिक फैक्ट्स आपको इस तरीके से बताता जाऊँ अलग से या डायरेक्ट आपको क्वेश्चन क्वेश्चन करने, और वो फोटो वाली बात भी बता देना, फोटो लगाने या नहीं। अभी किस देश के शहादत रहमान, नाम भी याद रखना, नाम याद रखना शहादत रहमान, इनको अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार मिला था। तो ये कहाँ के? तो ये पहली बात बता दूं बांग्लादेश के। इन्होंने क्या बनाया? इन्होंने एक एप्लीकेशन बनाया है। एप्लीकेशन क्या है? जैसे आप नेट पे कोई काम कर रहे हो, जैसे फेसबुक चला रहे हो, तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, आपको परेशान करने आ जाते हैं, उसे कहते हैं साइबर बुलिंग। तो इस अपराध को रोकने के लिए, ये अपराध है साइबर बुलिंग करना, लड़के को परेशान करना, या लड़की लड़के लड़कियों करते हैं, लड़कियां लड़कों, जिसको भी कोई कर रहा है, तो वो अपराध की कैटेगरी में आता है। तो इस चीज़ से बचाने के लिए इन्होंने एप्लीकेशन डेवलप किया है, ठीक है, याद रखना। और एक चीज़ और बताना चाहूँगा, पिछली साल का जो मेरा था वो ग्रेटा थुनबर्ग को मिला था, इसे भी याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आंसर क्या हो जाएगा इसका? बी। हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने किस देश में पारंपरिक चिकित्सा केंद्र खोलने की स्थापित करेगा? पहले तो आपको ये समझ में आना चाहिए पारंपरिक चिकित्सा केंद्र क्या है, तो ये समझा देता हूँ। जैसे अभी हींग, हींग को क्या कहते हैं? ऐसा फोइटेडा, इंग्लिश में ऐसा, ये भी पूछा जाता है, फोइटेडा। अगर आपके पेट में दर्द है तो हींग का चूर्ण बना के रख लेते हैं इस तरीके से, तो वो क्या करता है, पेट दर्द को सही कर देता है। तो इसे कहते हैं आपकी पारंपरिक चिकित्सा के मतलब पारंपरिक चिकित्सा हमारी जो पूर्वजों से हमें मिली है। तो इसका केंद्र कहाँ खुलेगा? इसका केंद्र स्थापित होगा भारत में, ठीक है। अब एक चीज़ और बताना चाहूँगा इसी के साथ, अभी पिछले लास्ट मंथ की बात है, तो हींग की खेती करने वाला पहला स्टेट कौन सा बना है? हमारा पहला स्टेट बना है हिमाचल। कौन सा? हिमाचल। और एक बात बता दूं, सबसे ज़्यादा हम जो हींग इंपोर्ट कराते हैं, इंपोर्ट मतलब होता है मंगाते हैं, तो वो मंगाते हैं ईरान से। कहाँ से मंगाते हैं? ईरान से। इस चीज़ को भी याद रखें। जितने भी फैक्ट बता रहा हूँ सब पूछे गए, एक भी मत छोड़ देना, नहीं तो दिक्कत होगी। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये है लेक से रिलेटेड है। इसमें बहुत सारी स्टैटिक फैक्ट्स मैं आपको बताना चाहूँगा। सबसे पहले तो जानो कि किस राज्य की लोनार झील है ये। ये थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है, इसमें क्या होगा, लोनार झील है, लोनार। पहले तो यही बता दूं, ये जो झील बनी है ना, उल्का पिंड होते हैं ना, तो उल्का पिंड जो गिर जाते हैं धरती पे, उसके गिरने से बनी है। एक चीज़ याद रखोगे। ये कहाँ पे है? ये महाराष्ट्र में। इसको किस में शामिल किया गया है? रामसर साइट में। रामसर समझौता कब हुआ था? 1971। और ये कहाँ पे हुआ था? ईरान में। बहुत पूछा गया है।
रामसर साइट इंडिया के अंदर कितनी, ये भी पूछा जाता है, तो हर समय आपको याद रखने का अपडेट वाली रखनी पड़ेगी। तो ये है इकतालीस, अब जो अपडेट हो के आएँगे। देखो इसमें लोनार झील वाला तो दिया है क्वेश्चन। अब एक और क्वेश्चन था जो मैं लिखना भूल गया इसमें, जो आप लोग खुद से लिखेंगे और स्टार मार्क करके लिखेंगे कि सुर सरोवर, सुर सरोवर इसको भी रामसर साइट में शामिल किया गया जब इन्हें मिला के इकतालीस हुई। तो ये सुर सरोवर कहाँ पे? तो ये है आपका यूपी आगरा में। कहाँ है? यूपी आगरा में। अब एक चीज़ और याद रखना, एक झील के बारे में बता रहा हूँ जो कि इसके ही पास है और वो पूछी जाएगी, क्योंकि मैंने कल एक मॉक टेस्ट लगा रहा था उसमें आ गया था उसका जिक्र, तो इसलिए मैं आपको बता दे रहा हूँ। ये झील है कीठम झील। क्या है? कीठम झील, कीठम लेक या कीठम झील करके आपसे पूछेगा तो ये कहाँ पे है? तो ये यूपी आगरा में, तो इसे भी आप याद रखेंगे। बहुत सारे फैक्ट्स बताएँ, इन सबको दिमाग में रख लेना। इकतालीस हो गई हैं साइट्स। ईरान में हुआ था रामसर समझौता उन्नीस सौ इकहत्तर, और एक मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड और है, मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड, वो भी इसी से संबंधित है रामसर साइट से। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल नहीं बता रहा हूँ, वो उन्नीस सौ सतासी में हुआ, उसे याद रखना अलग से, ठीक है। अभी देखो स्टैच्यू ऑफ पीस, आपने स्टैच्यू ऑफ यूनिटी का तो नाम सुना होगा, जो कि एक सौ बयासी मीटर की है, वल्लभ भाई पटेल जी की। अब वल्लभ भाई पटेल जी के नाम में से आप वल्लभ निकाल लो, तो ये वल्लभ जी महाराज हैं, कौन है? जैन धर्म के थे, और ये स्टैच्यू ऑफ पीस इन्हीं की बनाई गई है। किसकी? वल्लभ जी। ये वल्लभ भाई पटेल मत कर देना, ये अलग है और ये वल्लभ अलग है। तो किसने उद्घाटन किया है? तो इसका उद्घाटन किया है अपने प्रधानमंत्री जी ने। अब ये एक सौ इक्यावन इंच की है और ये किससे बनाई गई है? अष्ट धातु से, ठीक है। और इसमें तांबा लगा है सबसे ज़्यादा। तो ये भी पूछी जा सकती है कितने इंच की है, ये भी पूछी जा सकती है अष्ट धातु की, ये भी पूछी जा सकती है कहाँ पे बनी है, ये उद्घाटन हुआ, ये राजस्थान में हुआ है। इसका किसने करी है? मोदी जी ने करी है। क्या बोलते हैं? स्टैच्यू ऑफ पीस बोलते हैं। पूछी क्यों जा सकती है? क्योंकि स्टैच्यू ऑफ यूनिटी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रही है, तो बहुत सारे लोग गलती कर सकते हैं स्टैच्यू ऑफ पीस को स्टैच्यू ऑफ यूनिटी से रिलेट करके। तो इस चीज़ को आप बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर रखेंगे और ये क्वेश्चन ना आए ऐसा हो नहीं सकता, स्टार मार्क कर लेंगे इस क्वेश्चन पे, सारे फैक्ट्स को कॉपी में लिखेंगे और ये भी स्टार मार्क वाला क्वेश्चन पूछा जाएगा कहीं ना कहीं। बिहार की पहली महिला उप मुख्यमंत्री कौन है? अब आप सोचोगे सर हम तो यूपी का करते हैं करंट, तो बिहार का क्यों पढ़ रहे हैं? भाई हम इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि पहली बार महिला मुख्यमंत्री बनी है। वो महिला उप मुख्यमंत्री, महिला मुख्यमंत्री तो बनी थी वो जो लालू जी की पत्नी थी, मगर उप मुख्यमंत्री नहीं बनी आज तक। तो ये कौन बनी है? रेणु देवी। क्या बनी है? रेणु देवी। तो दो उप मुख्यमंत्री बने, उसमें से एक तो रेणु देवी है, दूसरे जो है वो मेल है। उनका अगर नाम देख सको तो देख लेना, उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि महिला कौन बनी है, ठीक है। अब एक चीज़ और बताना चाहूँगा, वहाँ के जो सीएम बने ना, आप सब जानते होंगे उनके बारे में, नीतीश जी। तो नीतीश जी सातवीं बार सीएम बने और कंटिन्यू चौथी बार सीएम बने, लगातार चौथी बार और वैसे सातवीं बार है उनका, ठीक है। इस चीज़ को भी याद रखना, पूछा जा सकता है।
हाल ही में दुनिया के सबसे बड़े तोते, ये पूछ लेगा फैक्ट बना के, सबसे बड़ा तोता कौन सा है, नाम पूछ लेगा, सबसे बड़े तोते का नाम क्या है, काको, काकापो, क्या नाम है, काकापो। या कुछ नहीं पूछेगा ना तो स्टैटिक फैक्ट्स ऐसे घुमा लेगा कि न्यूजीलैंड देश का पक्षी किसे चुना गया है, तो न्यूजीलैंड देश का पक्षी किसे चुना गया है, काकापो को। तो आप हर तरीके से याद रखेंगे। ये ऐसे भी पूछ लेगा, घुमाना होगा तो कि काकापो अभी न्यूज में था तो ये क्या है, पशु है, पक्षी है, जानवर है, सैटेलाइट है, क्या है काकापो, ठीक है। तो याद रखेंगे काकापो, स्टार मार्क कर लेंगे। नेक्स्ट, स्पेस एक्स, ये क्वेश्चन क्यों डाला है बताता हूँ। स्पेस एक्स ने कितने अंतरिक्ष यात्रियों को स्टेशन भेजा है? देखो स्पेस एक्स है यूएसए की, यूएसए, नासा, ये सब पता है आपको। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है, स्पेस में ये भी पता होगा। वहाँ यूएसए क्या करता था, जो रसिया है उससे कहता था हमारे अंतरिक्ष यात्रियों को ले जाओ और वहाँ भेज दो। पहली बार उनके यहाँ से प्राइवेट कंपनी ने भेजे हैं, और कितने एस्ट्रोनॉट भेजे हैं, चार। एस्ट्रोनॉट्स की स्पेलिंग भी याद रख लेना, इंग्लिश में पूछी जाती है स्पेलिंग मिस्टेक्स में, ठीक है, तो याद रखना एस्ट्रोनॉट की स्पेलिंग भी। अब क्वेश्चन एक बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, स्पेस एक्स और टेस्ला ये किसकी कंपनी है? तो ये कंपनी है एलोन मस्क की। अभी ये पता है दुनिया के तीसरे सबसे रईस इंसान बन गए थे कुछ ही दिन पहले, दो तीन दिन पहले, कुछ देर के लिए, ठीक है। और सबसे ज़्यादा रईस इंसान कौन है दुनिया के, वो है जेफ बेजोस। इनकी कौन सी कंपनी है, अमेजोन, जेफ बेजोस की, ठीक है। आंसर याद रखना फोर। प्लीज़ शेयर भी कर देना अच्छी लगे तो वीडियो, बहुत मेहनत लगती है आप लोगों के लिए, तो मैं पूरी मेहनत करूंगा, मगर प्लीज़ सपोर्ट करना। भारत अगर किसी को एक रुपया भी देगा ना तो वो भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो एक रुपया तो बहुत दूर की बात है, इन्होंने दिए एक मिलियन डॉलर। अब एक मिलियन, एक चीज़ बताऊं, मिलियन बिलियन ट्रिलियन, वन के आगे छः जीरो लगा लो तो बनता है मिलियन, वन के आगे नौ जीरो लगाने से बनता है बिलियन, और वन के आगे बारह जीरो लगाने से बनता है ट्रिलियन। तो एक के आगे छः जीरो, और वो भी क्या दिए, डॉलर दिए, रुपए नहीं दिए। तो इस चीज़ को भी याद रखना, बहुत पैसा हो जाएगा ये, ठीक है। आंसर हो जाएगा ए। और किसको दिए, आसियान को दिए। आसियान में कितने मेंबर हैं ये बहुत पूछा गया, हद से ज़्यादा स्टैटिक फैक्ट, दस मेंबर हैं इसमें, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभी देखो सौमित्र चटर्जी का निधन हो गया, ये कौन थे? अब इस इनका क्वेश्चन क्यों पूछ रहे हैं? इन्हें ना पद्म भूषण मिला था, पद्म भूषण पुरस्कार मिला था। अभी फ्रांस ने ना, अभी फ्रांस ने क्या, फ्रांस का सर्वोच्च सम्मान जो है नागरिकों वाला वो भी मिल चुका है। तो बहुत सारी इन्होंने मूवीज़ में काम किया है, और सबसे लंबी हाइट वाले बंगाली थे, ठीक है। तो ये कौन थे? ये थे अभिनेता। कौन थे? अभिनेता बी। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट नाम है, याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभी देखो फीफा अंडर 19 महिला विश्व कप जो है वो रद्द कर दिया। ये कह रहे थे अगले साल करा लेना इंडिया से, तो ये इंडिया में होना था, तो अब ये कब होगा? ये 2022 में होगा। कह दिया है अब चलो तुम 2022 में कराना, 21 में भी छोड़ दो, ठीक है, याद रखना, थोड़ा सा आइडिया रख लेना बस। नेक्स्ट है जंगली हाथियों को बचाने के लिए किस राज्य में एंटी इलेक्ट्रोक्यूशन सेल बनेगा? एंटी इलेक्ट्रोक्यूशन सेल बनेगा पश्चिम बंगाल में। अब देखो हाथी परियोजना, हाथी परियोजना आई थी, कब आई थी? ये आई थी 1992 में। हाथी दिवस, हाथी दिवस कब मनाते हैं? 12 अगस्त। हाथी से याद रखना, हाथी कौन है अपना? हमारा जो है इंडिया का क्या कहते हैं इसे, 2010 में घोषित किया गया था विरासत। बहुत सारे कम ही लोगों को पता होता है कि विरासत पशु कौन सा है अपना, तो विरासत पशु है अपना हाथी। हाथी किस किस स्टेट का स्टेट एनिमल है? के के जी, काका जी याद रखना, केरल, कर्नाटक और झारखंड। और सबसे ज़्यादा हाथियों की संख्या कहाँ है? कर्नाटक में। ये तक पूछी गई सबसे ज़्यादा हाथियों की संख्या, ठीक है, याद रखना, पूछी जा सकती है कोई भी चीज़। नेक्स्ट, अभी देखो हाल ही में किस खिलाड़ी ने मास्टर्स गोल्फ टूर्नामेंट 2020 का खिताब जीत लिया है? तो ये पूछ लिया जाता है क्वेश्चन, तो ये जीता जाता है डस्टिन जॉनसन ने। अब मैंने याद कैसे किया? मैंने याद कैसे किया? मास्टर ने मेरे सन को गोल अंडा दिया, मास्टर ने डस्टर से पीट कर मेरे सन को डस्टर से पीट कर गोल अंडा दिया, इस तरीके से याद किया था मैंने, ठीक है। तो आप लोग जैसे करो वैसे कर लेना। तो ये गोल्फ, ये टाइगर वुड्स है ना, ये भी यूएसए, ये यूएसए के, ये भी गोल्फ खेलते हैं, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट, डॉक्टर भारत रत्न अवार्ड से किसको सम्मानित किया गया? तो ये किया गया ऋचा चड्ढा को। इनसे पहले ये किसको मिला था? सुनील शेट्टी को, इसी साल मिला है, कुछ ही दिन पहले, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट, हाल ही में किस राज्य में एशिया की पहली, इंडिया की नहीं, एशिया की पहली सौर ऊर्जा सक्षम टेक्सटाइल मिल, मतलब सोलर से चलने वाली टेक्सटाइल मिल, उसका उद्घाटन हुआ है महाराष्ट्र में। और जो लोनार झील बताई ना, वो महाराष्ट्र में ही थी, ठीक है, याद रखना उसे भी, भूल मत जाना, आएगी वो पेपर में। अब देखो लीलावती पुरस्कार 2020 किसने लॉन्च किया? अगर आपको ये पता होगा ना लीलावती क्या है, ये बुक है मैथ की, ये सी टेट, यूपी टेट, इसमें बहुत पूछा गया है। लीलावती किसने लिखी है? भास्कराचार्य ने, भास्कराचार्य ने, ये भी याद रखना, ये भी पूछा गया है, सी टेट में बहुत पूछा है। तो ये किसने लॉन्च करी है? ये लॉन्च करी है रमेश पोखरियाल निशंक। ये कौन है अपने? पहले हम इसे कहते थे एच आर डी मिनिस्ट्री, अब इसका नाम बदल के हो गया एजुकेशन मिनिस्ट्री। तो ये इसके हेड हैं रमेश पोखरियाल निशंक, ठीक है, याद रखेंगे आप, टीचिंग की तैयारी कर रहे हैं ना, तो ये हेड है हमारे, तो हम लोगों को याद रखना पड़ेगा इनका नाम। वर्ष के अंत में विश्व का नंबर वन खिलाड़ी रहने की ट्रॉफी किसने जीत ली है? तो ये जीत ली है नोवाक जोकोविच ने। एक क्वेश्चन और बताऊंगा, राफेल नडाल के ऊपर हजार मैच जीत लिए इन्होंने। और ये लोग क्या खेलते हैं? टेनिस खेलते हैं। क्या खेलते हैं? टेनिस। ग्रैंड स्लैम होते हैं ना, ठीक है, उसी से रिलेटेड है, ठीक है, याद रखना। और राफेल नडाल कहाँ के हैं? स्पेन के, ये बहुत पूछा जाता है। और ये नोवाक जोकोविच सर्बिया के हैं या नहीं है, ये आप बताएंगे, ये इनके बारे में बहुत पूछा गया था, ठीक है। अभी डोमिनिक थीम ने क्या जीता था? यूएसए ओपन जीता था, ठीक है। नेक्स्ट, अभी देखो शौचालय दिवस मनाया गया है, शौचालय दिवस तो ये मनाया गया है उन्नीस नवंबर को, ये यूपी टेट में आया हुआ क्वेश्चन है। अब मैं एक क्वेश्चन बताऊंगा, hand wash day, hand wash day, अभी कोरोना चल रहा है ना, हाथ बहुत धो रहे हैं। अभी मैं एक कर रहा था मॉक टेस्ट, उसमें क्वेश्चन पूछा गया था हैंड वॉश डे कब मनाते हैं, तो ये मनाते हैं पंद्रह अक्टूबर को। तो इस क्वेश्चन को जरूर याद रखना, कोरोना चल रहा है, पूछा जरूर जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, भारत की पहली हरित ऊर्जा अभिसरण परियोजना किस राज्य में स्थापित हुई है? तो ये स्थापित हुई है गोवा में, ठीक है। भारत की पहली है तो याद रख सकते हो आप लोग, अभिसरण परियोजना, ठीक है। नेक्स्ट, हाल ही में जारी सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर टॉप पाँच सौ की सूची निकलती है, इसमें जो भारत का परम है ना, ये किस स्थान पर रहा है? पहली बात तो ये बता दूं, ये दो बार निकलती है साल में, कितने बार निकलती है? दो बार, ठीक है। तो इसकी रैंक रही है सिक्सटी थ्री। परम कंप्यूटर को किसने बनाया? सी डेक ने बनाया है, इसे भी याद रखेंगे, ठीक है। अब जो आप लोग सोचो सर हमें पता कैसे पड़ा कि ये रहा है, तो इसकी जो स्पीड है ना, इस सुपर कंप्यूटर की स्पीड, वो किस में नापते हैं? फ्लॉप्स में, ठीक है, फ्लोटिंग ऑपरेशन पर सेकंड, ये इनकी फुल फॉर्म तक पूछी जाती है। और जो सबसे ज़्यादा शक्तिशाली कंप्यूटर है उसका नाम है फोगाकू, ये कहाँ का था? जापान का। इसी में जो टॉप फर्स्ट रैंक आई है इसकी, ठीक है, इस सबको याद रखोगे। अगर ये पूछ ले कि सबसे ज़्यादा सुपर कंप्यूटर किस देश में है, तो उसका नाम है चाइना, ठीक है, याद रखेंगे। अलग अलग बातें, ये फुगाकू टॉप किया है जापान का है, अपने यहाँ परम ने टॉप किया, और ये परम जो है ना अपना इंडिया का पहला सुपर कंप्यूटर है। इस तरीके से स्टैटिक फैक्ट पूछा जाता है। और ये भी पूछा जाता है कब बना था, ये बना था उन्नीस सौ नब्बे में। और ये भी पूछा जाता है किसने बनाया था, सी डेक ने बनाया था, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा पूछी जाती हैं। और ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, भारतीय सुपर कंप्यूटर का जनक कौन है, तो वो है डॉक्टर विजय। नाम याद रख लेना, क्या है, डॉक्टर विजय। अब बहुत सारे लोग सोचोगे सर आपको ऐसा इतना याद कैसे हुआ, तो याद करने की एक ही ट्रिक है, बार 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 रिवाइज करो, और कोई उसका ऑप्शन नहीं है, रिवाइज ही करना पड़ेगा आपको। बहुत सारे लोग लिखते हैं सर आपने कैसे किया हमें बताओ, तो एक ही ट्रिक है, बार बार रिवाइज करो, सब हो जाएगा। आईएसओ सर्टिफिकेट पाने वाला पहला शहर कौन सा बन गया है, तो ये बन गया है भुवनेश्वर। भुवनेश्वर क्या है, उड़ीसा की कैपिटल है, याद रखना, ठीक है।
नेक्स्ट, अभी किसने मैन बुकर पुरस्कार जीता है? ये बुकर पुरस्कार बोल लो, तो ये जीता है। मैंने याद कैसे किया है? बुक, बुक जानते हो, ऐसा तो हो नहीं सकता टीचिंग की तैयारी करें तो बुक दो, बुक दो, तो डोगलस स्टुअर्ट ने, ठीक है, याद रखना। एक तो एक और होता है इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आते हैं तो इंपॉर्टेंट लगा लें। तो इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार जीतने वाली सबसे कम उम्र की कौन बन गई? मारिके लुकास रिजनेवर्ल्ड, याद रखना। तो ये इसी साल के दो दिए जाते हैं, इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार, एक बुकर पुरस्कार। बुकर पुरस्कार डगलस को मिला है, इंटरनेशनल वाला मारिके को मिला है, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, विश्व रिश्वत जोखिम सूचकांक। रिश्वत तो जैसे कोई भी काम कराने गए तो उसके साथ साथ चलती है, रिश्वत तो हर काम के साथ साथ चलती है, तो आपको याद नहीं करना, सतहत्तर अपने आप याद हो जाएगा, ठीक है। तो भारत की कौन सी रैंक आई? सेवेंटी सेवन। जितनी कम रैंक होगी उतनी ही अच्छी है। लास्ट टाइम अपनी सेवेंटी एट थी जब मैं लास्ट टाइम पढ़ता था इस current affair को, इस बार एक स्थान हम अच्छे हो गए। टॉप पे कौन है? डेनमार्क, इसे भी याद रखें। और डेनमार्क की कैपिटल आप बता सको तो बहुत ही अच्छा होगा, ठीक है। आईसीसी ने महिलाओं के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को कब तक के लिए स्थगित कर दिया है? तो ये कर दिया 2023 तक, 2023 में होगा अभी, ठीक है। नेक्स्ट, वर्ल्ड चिल्ड्रंस डे ये कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया बीस नवंबर। बहुत सारे लोग सोचोगे सर चौदह नवंबर भी तो मनाते हैं, तो चौदह नवंबर ना तो अपना चिल्ड्रन डे है, नेशनल चिल्ड्रन डे है, नेशनल चिल्ड्रन डे, तो इसे भी आप याद रखेंगे। नेशनल चिल्ड्रन डे चौदह नवंबर इंटर, और ये वर्ल्ड चिल्ड्रन डे बीस नवंबर, छः दिन बाद, इस तरीके से याद रख लो, ठीक है। और उन्नीस नवंबर मैंने क्या बताया था ये आप बताओगे आप मुझे comment box में। नेक्स्ट, हाल ही में वायतन लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से किसको सम्मानित किया गया है? तो ये है रमेश पोखरियाल निशंक, इनको किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट, सर्वश्रेष्ठ शहरों की सूची में शामिल होने वाला एकमात्र भारतीय, एकमात्र भारतीय, एकमात्र भारतीय शहर बनाए तो वो है दिल्ली, याद रखेंगे, ठीक है। तो इतने ही क्वेश्चन थे, मगर एक क्वेश्चन आखिरी में मैं आपको बताना चाहूँगा, स्टैटिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। यूनेस्को की सूची में इंडिया के अंदर तो हैं साइट्स, उसमें से यूपी के अंदर तीन साइट हैं। कल परसों में किया था वो, उसमें आया था। तो पहली तो है रेड फोर्ट, आगरा का, Agra fort, sorry red fort नहीं है, आगरा फोर्ट है, क्या है? आगरा फोर्ट। दूसरी है फतेहपुर सीकरी। अगर ये तीसरी साइट किसी ने भी बता दी, जो कि अगर थोड़ा कॉमन सेंस लगाओगे ना तो भी निकल आएगी, तो ये सोच लेना आप लोग बहुत ही आगे हो इस अपने टीचिंग की तैयारी में। अगर ये तीसरी साइट नहीं बता पाए तो समझना कि हम लोग बहुत पीछे हैं।
तैयारी में हम लोगों को बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है अगर तीसरी साइट हम नहीं बता पाए तो। यूपी की पहली साइट है आगरा फोर्ट, दूसरी है फतेहपुर सीकरी, तीसरी साइट कौन सी है जो यूनेस्को में है और जो कि बहुत ही ज़्यादा उसके लिए ही अपना यूपी जाना जाता है। तो ये बताना, अपना और अपनों का ख्याल रखना, वीडियो को शेयर कर देना, आखिरी तक देखी हो तो प्लीज़ इसका जवाब दे के जाना जिससे मुझे पता चल सके कि आप लोगों ने आखिरी तक वीडियो देखी है, ठीक है। और बताना कुछ अपडेट करना हो, कुछ और तरीके से करना हो, फ़ोटोज़ डालने हो, जैसे मैंने एक वो डाला है अभिजीता का इस तरीके से, या एक्स्ट्रा फैक्ट्स बताने या नहीं बताने, तो प्लीज़ सपोर्ट करना कैसे भी, ठीक है। बाकी मेरे ऊपर भरोसा रखना, अच्छे से करेंगे, बहुत ही अच्छा कर लेंगे current affair, स्टैटिक फैक्ट्स भी कवर करेंगे, ठीक है। तो शेयर कर देना। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।